तो हम लोगों ने जान लिया कि सिर्फ absence of disease and physical fitness, यही दो चीज़ें ही हेल्थ सही होने को डिसाइड नहीं करती, हेल्थ की सही डिफिनीशन नहीं दे सकती। तो ये दोनों चीज़ें हमने जान ली, ठीक। उसके बाद मैंने दो चीज़ें, ह्यूमन हेल्थ की मैंने बात कर ली, हेल्थ की मैंने आपको डिफिनीशन बता दिया। अब आते हैं डिजीज़ के ऊपर। डिजीज़ क्या चीज़, इसमें हमारा कोई आर्गन या आर्गन सिस्टम अफेक्टेड होता, ठीक, कोई मेरा आर्गन या आर्गन सिस्टम अफेक्टेड है किसी पैथोजन से, ठीक, तो इसका मतलब है हमें डिजीज़ है, या किसी अन्य कारण से बॉडी में कुछ होने वाले अनयूजुअल या कोई किसी भी फंक्शन की वजह से, तो हम मानेंगे कि हमें डिजीज़ है, ठीक है। उसके बाद बात आती है कि डिजीज़ क्या है। डिजीज़ होने का सिंपल सा मीनिंग है कि हम फिट नहीं हैं, if we are not healthy then we have disease, ठीक, मतलब हम लोग फिट नहीं है इसका मतलब हम लोगों को डिजीज़ है, ठीक। और उसके बाद डिजीज़ दो तरह की होती हैं, आपने सुना भी होगा, एक इन्फेक्शियस डिजीज होती है, एक नॉन इन्फेक्शियस डिजीज होती है। इन्फेक्शियस डिजीज वो होती हैं जो ईजिली ट्रांस ट्रांसफ़र हो जाती हैं, एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में, एक पर्सन से दूसरे पर्सन में, दूसरे पर्सन से तीसरे पर्सन में, इस तरीके से वो ईजिली ट्रांसफ़र होती रहती हैं, या कहते हैं ट्रांसमिट होती रहती है एक दूसरे, मतलब ट्रांसफ़र ही कहिए आप, यहाँ पे ट्रांसमिट शब्द मत प्रयोग कीजिए, आपको अगर नहीं अच्छा लग रहा तो आप ट्रांसफ़र कहिए कि ट्रांसफ़र होते रहते हैं, ठीक। और उसके बाद जो नॉन इन्फेक्शियस डिजीज होती हैं वो एक दूसरे के थ्रू जो है हमें नहीं मिल सकती, मतलब कोई व्यक्ति को अगर कोई रोग है, नॉन इन्फेक्शियस डिजीज है, तो वो इजीली ट्रांसमिट नहीं होगा, वो कोई किसी को दे नहीं सकता है डिजीज, ठीक है। फिर इन्फेक्शियस डिजीज़ के क्या एग्जाम्पल हैं? इन्फेक्शियस डिजीज़ में एक बहुत ही भयंकर बीमारी है, सबसे भयंकर डिजीज है, वो है एड्स, ठीक है। इससे आदमी की डेथ हो जाती है, आपको पता होगा, तो इससे डेथ भी हो सकती है। और जो नॉन इन्फेक्ट डिजीज में सबसे भयंकर बीमारी, सबसे खतरनाक बीमारी, सबसे मतलब जो सब वेरी डेंजरस डिजीज जो है वो है कैंसर, नॉन इन्फेक्ट डिजीज में। और इन्फेक्शियस डिजीज में क्या है? एड्स। तो ये मैंने आपको बता दिया। इन्फेक्शियस डिजीज के और भी एग्जाम्पल हैं, जैसे कि इन्फ्लुएंजा हो गया, और भी कई हैं जो इन्फेक्शियस डिजीज से होते हैं। आपको आपको न्यूमोनिया हो गया, ये सारी चीज़ें जो है वो आपको इन्फेक्शियस डिजीज़ के अंदर और एक्सेट्रा बहुत सी हैं, तो मैं आपको भी बताऊंगा उनको पढ़ करके। लेकिन मैं सोचता हूँ उसके पहले हम लोग जहाँ तक पढ़ चुके हैं, हेल्थ तक पढ़ चुके हैं, वहाँ तक हम लोग एनसीईआरटी को रीडिंग मार लें। तो आइए आप एनसीईआरटी अपने पास रखिए, ट्वेल्थ की एनसीईआरटी एट्थ यूनिट खोलिए, पेज नंबर है 145। आइए हम लोग आते हैं, सबसे पहले आप लोग सभी लोग निकाल लीजिए, आपको 10 सेकंड का समय दे रहा हूँ। ट्वेल्थ की एनसीईआरटी Chapter-8 पेज नंबर 145।
सबसे पहले आप देखिए, इसमें जो एक साइंटिस्ट मैंने बताया था लेफ्ट हैंड साइड पर दिए गए हैं, एम एस स्वामीनाथन इनका नाम है, इनको पहचान लीजिए, इनकी शक्ल देख लीजिए, इनको अच्छे से अपने दिमाग में बसा लीजिए। बहुत ही अच्छा काम किया था इन्होंने, बहुत सारे लोगों की जानें बचाई, फूड प्रोडक्शन को बढ़ा करके और सारी चीज़ें कर करके इन लोगों ने बहुत सारा योगदान दिया। तो आइए हम लोग अब डिस्कस करते हैं एम एस स्वामीनाथन के बारे में। तो दिया गया है born in August 1925 in Kumbakonam in Tamil Nadu, Mankombu Sambasivan Swaminathan, मतलब इनका पूरा नाम है Mankombu Samba Sambasivan Swaminathan, did his graduation and post graduation in botany from Madras University. Madras University से इन्होंने ग्रेजुएशन किया और पोस्ट ग्रेजुएशन किया बॉटनी में। Okay, he worked in different capacities in large number of institution in India. बहुत सारे इन्होंने इंस्टीट्यूट, इंस्टीट्यूट में काम किया इंडिया में and abroad and developed his expertise in genetics and plant breeding. दो चीज़ों में इन्होंने वर्क किया, जेनेटिक्स एंड प्लांट ब्रीडिंग, ठीक है। और the school of cytogenetics and radiation research established at the Indian Agricultural Research Institute. इसका आप फुल फॉर्म याद कर लीजिए, I A R, I A R I का फुल फॉर्म क्या होता है, आप इसको आप टिक कर लीजिए, आप इसको आप पढ़ लीजिएगा, हो सकता है पूछ ले। Indian Agricultural Research Institute I A R I enabled Swaminathan and his team to develop short duration high yielding variety of rice. मतलब I A R I ने क्या किया और स्वामीनाथन ने और इनकी टीम ने डेवलप किया क्या, शॉर्ट ड्यूरेशन हाई यील्डिंग, मतलब कम समय में अधिक जो है उत्पादन देने वाली फसलों को, उनमें क्या था, राइस, चावल की फसल, उसको इन्होंने उत्पादित करने का काम किया। और उस वो क्या, कौन सी प्रजाति थी, बासमती, ठीक है, वैरायटी क्या थी, basmati. He is also known for the development of the concept of crop cafeteria. आप इसको भी टिक कर लीजिए। He also known for the development of concept of cafeteria, crop scheduling and genetically improving the yield and quality. आप इस लाइन को क्लिक, इसको जो है आप टिक कर लीजिए। He also known for the development of the, मतलब यहाँ से लेकर के और यहाँ तक, yield and, yield and quality तक। Swaminathan initiated collaboration with Norman E Borlaug. ये नॉर्मन ई बोरलाग से ये मिले, उनसे कोल, उनसे मिले और वहाँ से क्या हुआ कि green revolution through induction of Mexican varieties of wheat in India. ठीक है, मैक्सिकन एक वैरायटी है व्हीट की, उसको जो है इन्होंने डेवलप किया। और he was highly recognised and appreciated, और इसके लिए इन्हें बहुत प्रसिद्धि मिली। He is also the initiator of lab to land, मतलब ये इन्होंने शुरुआत की लैब टू लैंड तक, मतलब प्रयोगशाला से लेकर खेती तक, मतलब ज़मीनी स्तर तक इन्होंने वर्क किया है फसलों को लाने के लिए, जो high yielding, short duration, high yielding varieties की थी। ओके, उसके बाद क्या है, lab to land, food security and several other environmental programs. He has been honoured with Padma Bhushan. ये भी आप टिक कर लीजिए, ये पद्म भूषण अवार्ड से जो इनको इनका एक इनको एक अवार्ड मिला Padma Bhushan and several other prestigious award, और भी कई अवार्ड मिले, लेकिन इसमें पद्म भूषण जो दिया उसका नाम आप याद कर सकते हैं। Medals and fellowships by institution of excellence, इनमें जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ थी वो मैंने आपको बताई, एक लाइन दी गई, he is also known for the development of concept of crop cafeteria, crop scheduling and genetically improving the yield and quality. ठीक है, उसके बाद आप आ जाइए अब इधर जो है अपने चैप्टर्स पर आ जाइए आप। मैंने साइंटिस्ट की बात कर ली, अब आइए चैप्टर पर। चैप्टर पर क्या दिया गया है, पहली line, health for a long time, लंबे समय तक जो है health was considered a state of body and mind. मैंने आपको बता दिया कि बहुत लंबे समय तक हेल्थ को यही माना जाता था कि state of body and mind where the was the balance of certain humour. This is what early Greeks like Hippocrates as well as Indian Ayurveda system of medicine asserted. मतलब हिप्पोक्रेट्स और इंडियन आयुर्वेदा ने ये सब माना। ठीक, it was thought that person with black bile, person जिसको ब्लैक, ये लोग सोचते थे पर्सन जिसको ब्लैक बाइल है belong to hot personality and would have fever, उसकी हॉट पर्सनालिटी होगी और उसको फीवर होगा, ऐसा मैंने आपको बताया। ठीक, fever, this idea was arrived at by pure reflective thought. The discovery of blood circulation by William Harvey, मैंने आपको बताया कि विलियम हार्वे साहब आए सबको उड़ा ले गए, अपनी धारा में सबको उड़ा ले गए। ठीक, यूजिंग his experimental method, इसको आप लिख लीजिए। बट ब्लड सर्कुलेशन की खोज किसने, discovery of blood circulation William Harvey, note कर लीजिए, नोट डाउन कर लीजिए आप, discovery of blood circulation William Harvey. Okay, using his using experimental method and the demonstration of normal body temperature in person with black bile using thermometer disapproved the good humor hypothesis of health. ठीक है, good humour hypothesis of health को इन्होंने ठुकरा दिया। In later years biology stated that mind influences through neural system and endocrine, जो कुछ भी मैंने आपको बताया वही चीज़ें चल रही हैं इसमें। Our immune system and that our immune system maintain our health, हमारा इम्यून सिस्टम हमारे हेल्थ को मेंटेन करने का कार्य करता है। Hence mind and mental state can affect our health. Mind और मेंटल स्टेट, हमारा जो दिमाग है और जो हमारा दिमागी संतुलन है वो जो है, दिमागी जो हालात हैं हमारे, वो हमारे हेल्थ को इफेक्ट करते हैं। ठीक है, और of course health is affected by, health किन चीज़ों से इफेक्ट होता है, मैंने तीन चीज़ें आपको बताई, जेनेटिक डिसऑर्डर, इन्फेक्शन और लाइफ स्टाइल, उसको यहाँ पर दिया गया है तीन स्टेटमेंट में। जेनेटिक डिसऑर्डर पे आइए, जेनेटिक डिसऑर्डर में दिया क्या दिया गया है, deficiencies with which a child is born and deficiencies या defect which the child inherits from parents from birth, मतलब उसको बर्थ से ही होगा, वो अपने पेरेंट्स से एक्वायर किया है, ठीक है। तो ये चीज़ें जेनेटिक डिसऑर्डर में। उसके बाद इन्फेक्शन, इन्फेक्शन आप जान ही रहे हैं, आपको कहीं से इन्फेक्शन हो गया। फिर आप आते हैं life style including food and water we take, rest and exercise we give to our body में आपको बताया था आप कितना सो रहे हैं, आप कैसी डाइट ले रहे हैं, सारी चीज़ें मैंने आपको बताई बिल्कुल कहानी की तरह। वो चीज़ें आपके दिमाग में चलेंगी, आपको पता चल जाएगा लाइफ स्टाइल से हमारी हेल्थ इफेक्ट हो रही है, ठीक है। तो इसलिए अपनी हैबिट्स को अच्छा रखें। इसमें दिया habit that we have or lack it etcetera, मतलब जो हैबिट हमारे पास है या कोई ऐसी अच्छी हैबिट है जो मेरे पास नहीं है जिससे हमारी हेल्थ सुधर सकती है, उसको अपने हैबिट में लाएं और जो गंदी आदतें हैं उन्हें अपने हैबिट से निकालें। उसके बाद एनसीईआरटी के पॉइंट ऑफ व्यू से मैंने हेल्थ को जो डिफिनीशन आपको दी थी वो इस लाइन में दी गई है, दूसरा पेज पलटिए। तो आइए, the term health is very frequently used by everybody. Term health जो है वो सबके द्वारा हमेशा प्रयोग में लाया जाता है, हेल्थ को हमेशा आप लोग बोलते रहते हैं। How do we use define it, हम लोग कैसे इसे डिफाइन करेंगे। Health does not simply mean absence of disease, मैंने आपको बताया था हेल्थ का मतलब सिर्फ डिजीज का एब्सेंस होना नहीं है और फिजिकल फिटनेस या फिजिकल फिटनेस होना नहीं है हेल्थ का mean. It could be defined as a state of complete physical, mental and social wellbeing. मैंने आपको इसकी डिफिनीशन बताई थी, इसको आप टिक कर लीजिए एक बार, एनसीईआरटी में भी आप रेड पेन से या कोई भी पेन हो आप टिक कर लीजिए। Defined as a state of complete physical, mental and social wellbeing. मैं शॉर्ट नोट भी बनवाऊंगा, आज पहला लेक्चर है, मैं सोच रहा हूँ ज़्यादा कुछ ना करवाऊँ, इसलिए आज मैं सिर्फ एनसीईआरटी की रीडिंग में आपको एक, मैं थोड़ा थोड़ा आपको अपना डेमो टाइप इसको समझिए, ठीक। तो आइए, when people are healthy they are more efficient at work, मतलब जो व्यक्ति हेल्दी होगा वो बहुत इफिशियंट होगा अपने काम के प्रति, और ही this increase productivity and brings economic prosperity, मतलब वो उससे क्या होगा, उससे प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी, इकोनॉमिक प्रॉस्पर्टी बढ़ेगी, इकोनॉमी बढ़ेगी, देश की बढ़ेगी, हमारी भी बढ़ेगी, ठीक है। Health also increase long longevity, health जो है वो लॉन्गेविटी को इंक्रीज कर, आप पीपल, पीपल के लॉन्गेविटी को इंक्रीज करता है, and reduces infant and and maternal mortality. उसके बाद आते हैं किस चीज़ से हेल्थ आप अपना सही कर सकते हैं, उसके बाद वाले पैरा में उसमें दी क्या दिया गया है, balance diet, personal hygiene and regular exercise are very important to maintain good health. मतलब गुड हेल्थ के मेंटेन करने के लिए आपने डाइट को बैलेंस कीजिए, पर्सनल हाइजीन, रेगुलर एक्सरसाइज, ये तीन चीज़ें बहुत important. Yoga has been practised since time immemorial to achieve physical and mental health. Physical और मेंटल हेल्थ के लिए क्या जरूरी, योगा जरूरी है, इस लाइन में बताया गया।
अवेयरनेस अबाउट डिजीज, डिजीज के प्रति आप अवेयर कितने हैं ये भी आपके हेल्थ के ऊपर प्रभाव डालेगा। And their effect on different bodily function, और उनका इनका आपके जो बॉडीली फंक्शन है उन पे भी इनका इफेक्ट होगा कि आप डिजीज़ के प्रति जो है क्या नहीं है, अवेयर नहीं है, ठीक। वैक्सीनेशन से आप अपनी हेल्थ को इम्प्रूव कर सकते हैं। कोई भी वैक्सीन है आप वैक्सीन ज़रूर लगवाएँ। बहुत से लोग हैं कह रहे हैं हम कोरोना की वैक्सीन ही नहीं लगवाएंगे, ठीक है, ऐसा मैं सुन रहा हूँ वैक्सीनेशन, तो आप लोग वैक्सीन ज़रूर लगवाइए। देखिए हमारे साइंटिस्ट दिन रात हमारे लिए काम कर रहे हैं, वो अपना परिवार छोड़कर हमारे लिए लैब में बैठे हुए हैं, उन्होंने इतनी मेहनत की, तो यदि आपको ऐसा अवसर मिल रहा है तो आप ज़रूर लगवाएं, यदि आप उस योग्य हैं तो, क्योंकि ऐसा भी कुछ क्राइटेरिया रख के किया जा रहा है, तो आप यदि योग्य हैं तो आप ज़रूर लगवाएं, ठीक है। उसके बाद आते हैं कि proper disposal of wastes, control of vectors and maintenance of hygiene in food and water resources are necessary for achieving good health. When the functioning, functioning of one or more organs or system of the body is adversely affected. ठीक, हेल्थ की इसमें मतलब डिजीज़ के बारे में इसमें बताया कि डिजीज़ कब जानेंगे डिजीज़ है, तो इसमें क्या दिया गया है, when the functioning of one or more organ, जब एक आर्गन या उससे अधिक आर्गन या आर्गन सिस्टम जो है वो जो फंक्शन कर रहा है, of the body adversely affected, वो अफेक्टेड है, characterised by appearance of various sign, मतलब इसके साइन और सिम्टम्स जो हैं दिख रहे हैं, तब हम लोग क्या कहेंगे, we say that we are not healthy, हम हेल्दी नहीं। जब कोई आर्गन आर्गन सिस्टम अफेक्टेड है मतलब हम हेल्दी नहीं हैं, ठीक है। वी हैव ए डिजीज़, हमें एक रोग है या डिजीज़ है आप कह सकते हैं, हिंदी में बता देता हूँ बीच बीच में। तो diseases can be broadly grouped into infectious and non infectious. Diseases दो तरह की होती हैं, दो भागों में इनको बांटा गया है, ठीक है, एक इन्फेक्शियस है, एक non infectious. Diseases which are easily transmitted from one person to another, मतलब डिजीजेज जो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में ट्रांसमिट हो जाती हैं, ठीक है, आर कॉल्ड इन्फेक्शियस डिजीज, उन्हें इन्फेक्शियस डिजीज कहा जाता है। और infectious disease are very common, infectious disease बहुत कॉमन है, and every one of us suffers from these at some time or other, मतलब हम में से हर व्यक्ति जो है वो इन्फेक्शियस डिजीज से कभी ना कभी उसका पाला जरूर पड़ा है। इन्फ्लुएंजा तो हो ही जाता है भाई, जुकाम उकाम, कॉमन कोल्ड जिसे कहते हैं, कॉमन कोल्ड वगैरह तो हो ही जाता है हमें एटलीस्ट साल भर में, छः महीने में, या उसके बाद बहुत लोगों की इम्यूनिटी थोड़ा अच्छी है उन्हें थोड़े और दिन बाद होता है। तो ये सारी चीज़ें हैं। उसके बाद क्या है, इसमें क्या दिया गया है कि infectious disease are very common and every one of us suffers from these at some time or other, मतलब हम लोगों में सभी लोगों को कभी कभी न कभी ना कभी ये हुआ होगा। तो some of the infectious disease diseases like AIDS are fatal, मतलब एड्स डेंजरस है भाई, इस ये जो है मृत्यु का कारण भी बनता है। Among non infectious diseases cancer is the major cause of death, और नॉन इन्फेक्शियस डिजीज में कैंसर मेजर काज बनता है डेथ का, ठीक है। और drug and alcohol abuse also affect our health adversely, मतलब जो ड्रग और ड्रग हैं और अल्कोहल हैं वो भी हमारे हेल्थ को अफेक्ट करते हैं, वो भी हमारे हेल्थ को ख़राब कर सकते हैं। तो इसलिए नशे से कुछ नहीं मिलता है, ड्रग और अल्कोहल का सेवन करने से कुछ नहीं मिलता। यदि आप सोचते हैं, आपकी एज में कोई सोचता है कि मैं इस बार चेक करता हूँ, आपको मैं बता दूँ, चेक करते करते ही वो परिपक्व हो जाता है और उसके जाल में फंस जाता है। तो इसलिए कभी भी ड्रग्स या अल्कोहल का सेवन ना करें, क्योंकि नशा ऐसी चीज़ है, ये ऐसी चीज़ें हैं जो आपको एडिक्ट, एडिक्ट बना देंगी और आप उसमें फंस जाएंगे, आप बढ़ते ही जाएंगे उन चीज़ों में। तो इसलिए आप ड्रग और अल्कोहल से बिल्कुल दूर रहिए, बिल्कुल मेरी यही सलाह है, मेरा पर्सनल ओपिनियन है, बाकी आपकी इच्छा, ठीक है। उसके बाद अगली हेडिंग जो आती है वो common diseases in humans. Common disease in humans, जैसे मैंने अभी तक हेल्थ के सारी चीज़ें थोड़ी थोड़ी आपको बता दी, उसी तरीके से मैं कॉमन डिजीज इन ह्यूमन जो है उसको भी मैं आपको इसी तरीके से बताऊंगा, आपको एक ओवरव्यू दे दूंगा। जैसे आप जो मैं बातें वैसे बोलता हूँ ना खड़े होकर, उसको बहुत ध्यान से सुना करिए। वो बातें अगर आपको बिल्कुल एकदम बिल्कुल एकदम ध्यान से सुनेंगे ना, आपको एनसीईआरटी पढ़ने में लिख के ले लीजिए, कोई दिक्कत नहीं होने वाली, कोई भी दिक्कत। आपको कहानी आपको याद है, सिर्फ एनसीईआरटी की लाइन पढ़नी है। तो अब आते हैं हम लोग कॉमन डिजीजेज इन ह्यूमंस। तो आइए स्टार्ट करते हैं।